Hello Friends, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार एक jyoti's fashion and art में। तो आज हम करने वाले हैं स्लीव्स की कटिंग। मैं आज आपको पूरी डिटेल में जानकारी देने वाली हूँ कि स्लीव्स की हमें कटिंग कैसी करनी चाहिए प्रॉपर तरीके से। कई बार क्या होता है, हम जब स्लीव अटैच करते हैं ब्लाउज को तब एक साइड में बहुत ज्यादा हो जाती है और एक साइड में कम पड़ जाती है, तो ऐसा न हो इसलिए आज का वीडियो है। तो चलिए आज हम पेपर पर कटिंग करने वाले हैं स्लीव्स की। Thirty four, thirty four chest है तो उसका वन फोर्थ आएगा साढ़े आठ इंच। तो आज हम करने वाले हैं थर्टी फोर चेस्ट के स्लीव्स की कटिंग। तो स्लीव्स की लेंथ लेंगे हम साढ़े चार इंच। अगर आपका अस्तर वाला ब्लाउज है तो आपको, तो आपको एक इंच ऐड करना है। अगर बिना अस्तर वाला ब्लाउज है तो आपको आधा इंच भी कर सकते हो और एक इंच भी कर सकते हो। किन किन लोगों को नीचे से जो हमारी स्लीव्स की जो बॉटम होती है वहां से अंदर की साइड में फोल्ड होना हो, फोल्ड चाहिए होती है एक इंच तक स्लीव्स। इसके लिए आप, आपको सिलाई मार्जिन छोड़कर स्लीव्स की लेंथ लेनी है। तो मैं, तो मैं यहाँ पर साढ़े चार इंच और प्लस उसमें आधा इंच मिलाने वाली हूँ। मतलब हमारी स्लीव्स की जो लेंथ है वो लेनी हो, वो लेने वाली हूँ मैं पाँच इंच। वो स्लीव्स पूरी बनकर हो जाएगी हमारी साढ़े चार इंच। तो हमारी चेस्ट जो है वो थर्टी फोर है। अब हमें लेना है इसका आर्म होल। तो हमें क्या करना है, थर्टी फोर का वन फोर्थ आएगा साढ़े आठ इंच, प्लस उसमें हमें हम जो सिलाई मार्जिन एक्स्ट्रा लेने वाले हो, डेढ़ लेंगे कुछ दो लेंगे आपके हिसाब से, तो मैं यहाँ पर डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन रखने वाली हूँ। तो इसका कितना हो गया, ये हो गया दस और इसका टोटल हो गया दस और माइनस इसमें से हमें टू इंच करना है, तो ये आ गया आठ इंच। इंच तो हमें यहाँ से इधर की साइड में लेना है आठ इंच पर, यहाँ पे आठ इंच। अब हमें यहाँ से इधर लेना है, तो हमारी स्लीव्स की जो लेंथ है वो है साढ़े चार इंच, उस हिसाब से हमें लेना है। अगर आपके स्लीव्स की लंबाई अगर तीन इंच है तो आपको आर्म होल की जो गहराई होती है वो आपको लेनी है सवा एक इंच। अगर आपका, अगर आपके ब्लाउज की लंबाई है चार इंच तो आपको लेना है दो इंच। अगर पाँच होगी तो आपको लेना है टू पॉइंट फाइव। अगर छः होगी तो आपको लेना है थ्री और अगर सात इंच है तो आपको थ्री पॉइंट फाइव लेनी है। अगर सात से भी आपकी स्लीव्स की लंबाई ज्यादा है तो आपको साढ़े तीन ही रखना है उसके। तो हमारी स्लीव्स की लंबाई है यहाँ पर साढ़े चार इंच, तो मैं यहाँ पर लूंगी दो इंच नीचे, यहाँ से नीचे दो इंच पर मार्क करेंगे और फिर हाँ, अब हमें यहाँ से यहाँ तक क्रॉस लाइन देनी है।
इस तरह से। यहाँ से इधर की साइड में दो डेढ़ इंच जो मार्जिन है, सिलाई मार्जिन जो हमने ली है वो छोड़ दी है। ये जो हमने तिरछी लाइन दी है इसका हमें अब हाफ करना है। ये आठ इंच तक है तो इसका हाफ आएगा चार इंच पर। अब ये जो हमने पॉइंट लगाया है इसके अब दोनों साइड में हमें पॉइंट लगाना है और उस उन दोनों उन दोनों के बीच में का जो अंतर है वो आना चाहिए पौने एक इंच। इधर की साइड में चार लाइन और इधर की साइड में चार लाइन, ऐसे हमें यहाँ पर मार्क करना है। अब हमें स्लीव्स का आकार देना है। यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से एक इंच तक हम ऐसे ही रखेंगे सीधा ही, और यहाँ से फिर ऐसे गोलाई का आकार देंगे। और यहाँ और यहाँ पे हमने जो डेढ़ इंच पर मार्क किया है वहां पे हमें इसे लेकर ऐसे करना है। ये हो गई बाहर की साइड, ये हो गई पीछे की साइड, अब आगे की साइड इस तरह से, इस तरह से हमें स्लीव्स का आकार देना है। अब लेते हैं स्लीव्स की जो स्लीव्स की बॉटम। तो स्लीव्स की बॉटम है पाँच इंच, यहाँ पर पाँच इंच पर मार्क करेंगे और नीचे जो हमने एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन डेढ़ इंच ली है वहां पर अब हमें इन पॉइंट को जोड़ना है। यहाँ पर आ, यहाँ पर आएगी हमारी फिटिंग और यहाँ पर आएगी हम जो एक्स्ट्रा, तो इन दोनों के बीच में हमें और दो सिलाई करनी है और ये हमारी एंड की आएगी सिलाई। तो इस तरह से आप बहुत ही सिंपल तरीके से और आसान तरीके से स्लीव्स की कटिंग कर सकते हो। अब हम इसको कट कर लेते हैं। ऐसे ओपन कर कर। तो इस तरह से हमारे तो इस तरह से हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। ये देखिए, अगर आप इस तरह से स्लीव्स की कटिंग करोगे तो आपकी जो एक्स्ट्रा बढ़ जाती है स्लीव्स लगाते वक्त वो बढ़ेगी नहीं और कम भी पड़ेगी नहीं। तो फिर कैसा लगा आज का हमारा वीडियो? आप अगर वीडियो के एंड तक आए हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मैं मिलती हूँ आपको अगले ऐसे ही Interesting व्हिडीओ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।